मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोस के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Kavita's Creativity को और बेल आइकन दबाना भी ना भूलें ताकि आगे आने वाले सारे वीडियोस आपको सबसे पहले मिल पाएँ।
Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वो gifts आइटम जो baby को मिले थे उसकी नानी की तरफ से। तो ये सारे मैंने आपके साथ शेयर किए थे लास्ट वीडियो में, कहा था डिटेल में मैं शेयर करूँगी। तो ये थी बेबी की रिंग, गोल्ड की, बहुत क्यूट सी छोटी सी रिंग थी। और हम, मेरी नानी ने भी मेरे को रिंग दी थी वो, लेकिन मुझसे गुम हो गई, मतलब हम लोगों से गुम हो गई। वो बहुत प्रिटी थी, मुझे आज भी उस रिंग की याद आती है। तो मैं कोशिश करूँगी बहुत संभाल के रखूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रीशियस मेमोरी होती है ये। तो ये गोल्ड की रिंग दी थी। इसके अलावा ये थे चांदी के कड़े जो कि बहुत अच्छे हैं, खन खन वाले। तो अभी तो उसको बहुत ढीले हैं, ये बिल्कुल भी उसके साइज़ के नहीं है, लेकिन जैसे ही बड़े हो जाएंगे पक्का उसके साइज़ के होंगे, मैं उसे पहनाऊंगी। और ये था चांदी का झुनझुना, तो ये बहुत अच्छा लग रहा था, छोटा सा क्यूट सा। तो ये थे कुछ gifts आइटम। और इसके अलावा जो उसकी नानी ने उसको दिया वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये एक रैपर था इस तरीके से पिंक कलर का, ये बेबी के पैदा होने से भी पहले मैं लेके आई थी, तो ये मुझे अच्छा लगा था, तो मैं मम्मी के साथ जाके लेके आई थी। तो ये हमने फर्स्ट क्राई से लिया था रैपर उसके लिए। और ये है इसकी ड्रेस जो उसकी मासी लेके आई थी। तो सबसे पहले ये जीन्स और जैकेट है और बहुत क्यूट क्यूट सारी ड्रेसेस हैं। अभी तो उस टाइम तो सारी बड़ी थी, लेकिन अब काफ़ी उसको आने लग गई हैं और बहुत अच्छी अच्छी हैं। एक ये रॉम्पर है जिस पे लिखा है mom and me is mom and dad is equals to me, तो ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा था। और वीडियो कॉल पे मैंने काफ़ी चीज़ें पसंद करी थी। तो ये है, इसके साथ ही काफ़ी चीज़ें वुलन में लाए हैं। ये एक वुलन ड्रेस है जो कि बहुत प्रिटी लगती है, इसके ऊपर बहुत गोलू मोलू लगता है वो इसमें। तो ये है, ये शायद विशाल मेगा मार्ट से ली थी मेरी सिस्टर ने, तो वहाँ का कलेक्शन भी अच्छा लगा हमें। हाँ, मोस्टली दो ही जगह से ली थी, फर्स्ट क्राई से और विशाल मेगा मार्ट से। तो ये है कार्गो और कार्डिगन स्वेटर है एक्चुअली में। तो ये अब बहुत प्रिटी लगता है उसके ऊपर। अभी हमने कुछ टाइम पहले उसको पहनाया था, बहुत ही स्मार्ट लग रहा था। तो ये है, और ये है उसका फर्स्ट क्राई से हमने लिया था थ्री पीस। तो ये है, <laughs> बहुत क्यूट सा है ये। I hope वो अपनी मासी की शादी में पहन पाएगा। अभी तो कहीं ऐसा कोई ओकेजन नहीं है, फिर भी let's see. तो ये बहुत प्रिटी है। और इसी के साथ ये है इसका धोती कुर्ता जो कि मैंने स्पेशली डिमांड किया था कि एक ज़रूर लेके आना। अ, तो ये मैंने उसे अभी दशहरे पे पहनाया भी था और बहुत ही अच्छा लग रहा था। और अब, अब शायद ये अपनी मासी की हल्दी पे इसे पहने, तो देखते हैं क्या होता है। और इसी के बाद ये विशाल मेगा मार्ट से हमने लिए थे, मेघा ने लिए थे।
दो ये पूरा सेट था, इसमें कैप भी थी, बिब भी थी और दो जो है इसमें पजामियाँ थी। तो ये पिंक कलर जो कि हमारे में ज़रूरी होता है एक पिंक कलर देना, इसलिए ये वाला ड्रेस पिक किया था। इसी के साथ दो बूटीज़ थी, आ, इसके साथ दो आ, ये थे इनके दोनों, एक ब्लू और एक पिंक। ये भी बेबी के पैदा होने से पहले ले लिया था, तब कंफर्म नहीं था बेबी गर्ल या बॉय, तो ब्लू पिंक दोनों लिया था। ये है बिब्स जो उसकी नानी की तरफ से आई थी उसके लिए। आ, तो सब बहुत क्यूट क्यूट बच्चों जैसा कार्टून वाला सामान बहुत प्रिटी लगता है। और ये है कुछ नैपीज़ जो उसके लिए उसकी नानी ने दिए थे, मतलब एवरीथिंग, हर एक चीज़ जो है उसको मिली थी आ, नानी के घर से। और ये वीडियो वो बाद में देखेगा तो उसको बहुत अच्छा लगेगा। तो ये है कुछ बर्तन, जो छोटे-छोटे बर्तन होते हैं ना बच्चों के, जो नानी के घर से आते हैं वो है। तो जब वो बड़ा हो जाएगा तो इसमें खाना खाएगा ऑब्वियसली। और ये है टॉयज़ जो उसकी नानी ने दिए थे, तो ये अभी उसकी एज के अकॉर्डिंग सारे टॉयज़ हैं। ये देखो, ये जो है आ, बड़े मस्त लग रहे थे ये सारे, और कलरफुल से टॉयज़ हैं। इनमें से एक आध का तो हमने नाम भी रख दिया है। ये जो येलो डक है इसका नाम है मुन्नी। तो ये बाबू का फेवरेट, अव्युक्त का फेवरेट टॉय है, तो इसको हम मुन्नी बोलते हैं। और यहाँ पे ये है बाबू का टॉवल, तो ये बेबी का टॉवल है जो उसकी नानी ने दिया था उसको। बहुत ही प्रिटी लगता है ये, लेकिन ये हमने फर्स्ट क्राई से लिया था, लेकिन इसकी क्वालिटी मुझे इतनी अच्छी नहीं लगी। और ये है उसका टॉय।
बाबू मारो, पैर मारो, ट्रक जोर से।
दरवाजा खुला रही, ठंड आ रही है।
बाबू मारो, हाय, गाना बज गया। हाय।
और लास्ट में था ये उसका बेड जो उसकी नानी की तरफ से उसके लिए आया था। तो ये वीडियो है ना उसके gifts की जो उसको नानी ने दिए थे आ, उसके बर्थ पे। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मुझे ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और Kavita's Creativity को देखते रहिए। Thank you.